तुम लोग को हम पढ़ा दिए थे बायोट सेवार्ट लॉ, क्या पढ़ाए थे, याद है कि नहीं है? क्या पढ़ाए थे बोलो? बायोट। फटाफट बायोट सेवार्ट लॉ क्या था? किसी लंबे सीधे टेढ़ा मेढ़ा तार के एक छोटे से भाग डीएल, याद है कि नहीं है? एक छोटे से भाग डीएल, याद है ना? डीएल से आर दूरी पर एक बिंदु क्या था बोलो? पी, और पी बिंदु पर चुंबकीय क्षेत्र का मान कितना निकाले थे? डीबी, और डीबी का वैल्यू कितना आया था? डीबी इक्वल टू था mu naught by 4 pi I dl sine theta by r square, यही था ना? dB equal to mu naught by 4 pi I dl sine theta by r square. This is called Biot Savart law. बोला है ना, 3 नंबर में आएगा, ध्यान रखना। लिखा, इसको क्या बोलते हैं बोलो? Biot Savart. इसका वेक्टर फॉर्म याद है ना? अरे बोलो हाँ ना, इसको भी याद रखना। Direct vector B equal to कितना होता है? Mu naught by 4 pi I बाहर, बोलो हाँ या ना, और यहां लिखेंगे डीएल साइन थीटा और बाई क्या होगा? Are square. ऊपर नीचे किसे किसे मल्टीप्लाई कर देंगे? आर आर से। तो यहां लिखेंगे बोलो vector B equal to mu naught by 4 pi I बाहर, आर को अंदर घुसा देंगे, यहाँ डीएल लिखेंगे, यहाँ साइन थीटा लिखेंगे और बाई are का और क्या लिखेंगे बोलो? क्यू। ये साइन थीटा है तो पढ़ाए थे कि vector A cross vector B, याद है ना? Vector A cross vector B equal to क्या होता है? A B sine theta. Vector A cross B equal to क्या होता है बोलो? A B sine theta. तो यहां पे क्या आ जाएगा, यहां पे क्या आएगा जल्दी बताओ। तो यहां लगेगा क्रॉस प्रोडक्ट, क्या होगा बोलो? क्रॉस। तो यहां पढ़ाए थे बोलो vector B equal to mu naught by 4 pi, बोलो यार यहां से आई बार, इसको इन दोनों के बीच क्या लगेगा बोलो? क्रॉस प्रोडक्ट। तो vector R cross vector dl और बाई क्या होगा? आर का पावर क्यू, यहां भी वेक्टर का साइन लगा देंगे। This is the vector form of Biot Savart law, याद है कि नहीं? बस चार गो ऑप्शन दे देता है, एक और आता है, ध्यान रखना ये सब, है कि नहीं? इसके बाद हम तुम लोग पढ़ाए थे किसी वृत्ताकार कुंडली के केंद्र पर, याद है ना? किसी वृत्ताकार कुंडली के केंद्र, किसी वृत्ताकार कुंडली के केंद्र पर चुंबकीय क्षेत्र का मान बताओ। किसी वृत्ताकार कुंडली के केंद्र पर चुंबकीय क्षेत्र का मान बताओ। हाँ याद है ना, B equal to mu naught I, याद है ना, mu naught I by 2R, याद रहेगा, mu naught I by 2R। और अगर इस वृत्ताकार तार में अगर लपेटों की संख्या बढ़ा दे, क्या बढ़ा दे? लपेटों की संख्या, तो क्या बन जाएगा बोलो? क्वाइल, यानी कि कुंडली। क्या बनेगा? कुंडली। तो कुंडली में मान लो लपेटों की संख्या क्या है बोलो? एन है, पढ़ाए थे तुम लोग को। तो एक तार के कारण इसके केंद्र पर चुंबकीय क्षेत्र का मान mu naught I by 2R, बोला हाँ या ना? तो एन तार के कारण इसके केंद्र पर चुंबकीय क्षेत्र का मान mu naught N I by 2R, बोला हाँ या ना? यानी कि वृत्ताकार कुंडली के केंद्र पर चुंबकीय क्षेत्र का मान B equal to mu naught N I by 2R, याद रहेगा ना, म्यू नॉट एन आई by.
2r, यही से पढ़ा दिए थे। तो ये सब तीनों दिमाग में आया, फॉर्मूला दिमाग में है ना। सुनो, अब पढ़ाए थे कि जब किसी वृत्ताकार तार में धारा प्रवाहित किया जाता है, बोलो, जब किसी वृत्ताकार तार में धारा प्रवाहित किया जाता है तो ये एक चुम्बक की तरह व्यवहार करता है। इसका एक फेस नॉर्थ पोल और दूसरा फेस साउथ पोल की तरह व्यवहार करेगा। यदि किसी वृत्ताकार तार में धारा क्लॉकवाइज दिशा में प्रवाहित हो रही है, पढ़ाई देना, अगर किसी वृत्ताकार तार में धारा क्लॉकवाइज, अगर किसी वृत्ताकार तार में धारा क्लॉकवाइज दिशा में प्रवाहित हो रहा है तो हम अपने राइट हैंड, याद है ना, हम राइट हैंड को इस प्रकार रखेंगे कि चारों उंगलियां क्या बताएगा, तो हमारा अंगूठा चुंबकीय क्षेत्र बी की दिशा को बताएगा। बोलो हाँ या ना। तो इस वृत्ताकार तार से धारा मान लो क्लॉकवाइज दिशा में ऐसे प्रवाहित हो रही है, राइट हैंड को ऐसे रखेंगे, चारों उंगलियां क्या बताएगा, तो हमारा अंगूठा क्या बताएगा, चुंबकीय क्षेत्र बी की दिशा। तो धारा की दिशा ऐसे है तो चुंबकीय क्षेत्र बी की दिशा ऐसे होगा, अंगूठा ऐसे दिखा रहा, मतलब पीछे वाला क्या होगा नॉर्थ पोल और सामने वाला क्या होगा साउथ। तो जब किसी वृत्ताकार तार में धारा क्लॉकवाइज दिशा में प्रवाहित होती है तो सामने वाला फेस साउथ पोल की तरह व्यवहार करता है। तो जब किसी वृत्ताकार तार में धारा क्लॉकवाइज दिशा में प्रवाहित होगा, राइट हैंड को ऐसे रखेंगे, अंगूठा अंदर की ओर बताएगा, ये magnetic field बी का डायरेक्शन। तो मैग्नेटिक लाइंस ऑफ फोर्स हमेशा नॉर्थ पोल से निकल कर कहां आता है बोलो साउथ, यानी कि पीछू से निकलेगा और आगे आएगा, बोला है, तो पीछे वाला क्या होगा नॉर्थ और सामने वाला क्या होगा साउथ। तो जब किसी वृत्ताकार तार में धारा क्लॉकवाइज दिशा में प्रवाहित होती है तो सामने वाला फेस साउथ पोल की तरह व्यवहार करता है, पढ़ा दिए। और जब किसी वृत्ताकार तार में धारा एंटी क्लॉकवाइज दिशा में प्रवाहित होती है, किसमें, एंटी क्लॉकवाइज दिशा में, एंटी हम बोले थे प्रोनाउंसिएशन में एन आ रहा है, बताइए देखिए नहीं, तो प्रोनाउंसिएशन में अगर एन आ रहा है तो सामने वाला फेस नॉर्थ पोल की तरह व्यवहार करेगा। यानी कि जब एंटी क्लॉकवाइज दिशा में धारा प्रवाहित होगी तो सामने वाला फेस नॉर्थ पोल की तरह व्यवहार करेगा और पीछे वाला फेस साउथ पोल, मतलब एक चुंबक की तरह व्यवहार कर रहा है। तो जब किसी वृत्ताकार तार में धारा प्रवाहित किया जाता है तो वह एक चुंबक की तरह व्यवहार करता है। क्लियर हो गया बात। क्लॉकवाइज दिशा में तो सामने वाला फेस साउथ पोल की तरह, एंटी क्लॉकवाइज दिशा में तो सामने वाला फेस नॉर्थ पोल की तरह व्यवहार करेगा। याद रखना, ये यहां से न्यूमेरिकल आता है, जहां से देखो जिस एरिया से न्यूमेरिकल आता है ना वहां से हम अपने बता देंगे, ठीक है ना, समझ में आ रहा है ना। और भी बहुत सारा असाइनमेंट में तो दे ही देंगे, आप असाइनमेंट दे देंगे तुम लोग को। देखो गौर सुना, B equal to mu naught N I by 2 R क्या होता है, ये किसी वृत्ताकार तार के केंद्र पर चुंबकीय क्षेत्र का मान B equal to mu naught N I by 2। हम रोज थोड़ा थोड़ा रिवाइज करा देंगे, दिमाग में घुस जाएगा सारा डेरिवेशन, है ना। चलो और कुलो किसी वृत्ताकार कुंडली के केंद्र पर चुंबकीय क्षेत्र का मान B equal to mu naught N I by 2 R, N लग जाएगा, अगर कुंडली बोले तो एन लग जाएगा, बोलो हाँ ना। बायोट सेवार्ट लॉ किसके लिए था, एक छोटा सा भाग डीएल के लिए। और चुंबकीय क्षेत्र बी का मान dB equal to mu naught by 4 pi I dl sine theta by R square. Mu naught को क्या कहते हैं, निर्वात की चुंबकशीलता, निर्वात की चुंबक, जिसका मान कितना होता है 4 pi into 10 to the power minus, जोर जोर से बोलो 4 पाई, बोलो 4 pi 10 to the power -7 weber per ampere per metre, याद रखना, याद रखना है, ठीक है। चलो आगे बढ़े, अब यहां से हम लोग बढ़ते, एक सवाल लिख लो छोटा मोटा, न्यूमेरिकल लिख लो, फिर हम लोग आगे बात करेंगे। लिखो लिखो, यदि किसी वृत्ताकार कुंडली से बहने वाली धारा, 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 लिखा बाबू लोग, यदि किसी वृत्ताकार कुंडली से बहने वाली धारा 5 एम्पियर है तथा इसकी त्रिज्या, तथा इसकी त्रिज्या, तथा इसकी त्रिज्या, तथा इसकी 50 सेंटीमीटर है, तथा इसकी त्रिज्या कितना है 50। यदि इस वृत्ताकार तार, देखो, यदि इस वृत्ताकार कुंडली में लपेटों की संख्या, लपेटो नंबर ऑफ टर्न्स, टर्न्स है ना, यदि इस वृत्ताकार कुंडली में लपेटों की संख्या, यदि इस वृत्ताकार कुंडली में लपेटों की संख्या, यदि इस वृत्ताकार कुंडली में लपेटों की संख्या, लिखा, यदि इस वृत्ताकार कुंडली में लपेटों की संख्या, लिखा ना, यदि इस वृत्ताकार कुंडली में लपेटों की 200 है, हाँ लिखा 200, 200, यदि इस वृत्ताकार कुंडली में लपेटों की संख्या कितना है 200 है, तो वृत्ताकार तार के केंद्र पर, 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 तो वृत्ताकार तार के बोलो केंद्र पर चुंबकीय क्षेत्र का मान ज्ञात करें। तो वृत्ताकार तार के केंद्र पर चुंबकीय क्षेत्र का मान ज्ञात करें। तो वृत्ताकार तार के केंद्र पर चुंबकीय क्षेत्र का मान ज्ञात करें, लिख लिया। तो वृत्ताकार तार के केंद्र पर चुंबकीय क्षेत्र का मान ज्ञात करें, बहुत अच्छा। चलो बताओ फटाफट होगा। सबसे पहली बात देखो, बोला है वृत्ताकार तार बोला है, क्या बोला है? अगर वृत्ताकार कुंडली बोलता तो वृत्ताकार कुंडली, सुनो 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 सुनो, अगर वृत्ताकार कुंडली बोलता तो वृत्ताकार कुंडली के केंद्र पर चुंबकीय क्षेत्र का मान होता है B equal to mu naught N I by 2 R, बोलो हाँ या ना।
जबकि हमको बोला है कि वृत्ताकार तार के केंद्र पर चुंबकीय क्षेत्र का मान पूछा है, तो वृत्ताकार तार के केंद्र पर चुंबकीय क्षेत्र का मान B equal to mu naught I by 2R बोला है ना। यानी कि यहाँ जो n equal to जो 200 दिया हुआ है क्वेश्चन में, दिया है कि नहीं दिया है, इससे कोई मतलब है नहीं है, इससे कोई मतलब नहीं, वो कुंडली के लिए दिया है। अगर कुंडली के लिए पूछता तो 200 लगाते, बोलो है ना, जबकि कुंडली के लिए पूछा ही नहीं है तो दिमाग नहीं लगाना इसमें। और बोलो और क्या क्या दिया है, n दिया है 200, इस वृत्ताकार कुंडली से बहने वाली धारा कितना दे दिया है, अरे बोलो कितना दिया है, 5 एम्पियर की, मतलब प्रत्येक लपेट से बहने वाली धारा 5 एम्पियर की धारा है। हाँ, तो ये कितना एम्पियर का धारा दिया है, 5 एम्पियर। अब बोलो उसके बाद क्या बोला भाई, त्रिज्या दिया कितना बोलो, 50 सेंटीमीटर। तो 50 सेंटीमीटर को हम 1/2 मीटर लिख सकते हैं, नहीं 50, अरे 1 मीटर बराबर 100 सेंटीमीटर, 50 सेंटीमीटर आधा सेंटीमीटर बोलो, अच्छा आधा मीटर होगा ना, तो लगा दो यहाँ, खेल खत्म करो। बी का वैल्यू यहाँ होगा 4 pi into 10 to the power -7, जानता नहीं है, यहाँ हो जाएगा 5 और यहाँ होगा 2, यहाँ हो जाएगा 1/2, खेला खत्म, बोलो हाँ ना। तो आ जाएगा बी इक्वल टू आएगा 20 pi into 10 to the power -7 tesla, खेल खत्म। समझ में आ गया कि नहीं? और अगर मान लो कुंडली के लिए पूछता तो ये फॉर्मूला लगा देते हैं, ठीक है ना। चलो जल्दी करो, फिर हम लोग आगे डेरिवेशन करना है। बोलो कोई दिक्कत है, बोलो, हो गया, क्लियर है ना? चलो एक दो सवाल लिखो, क्वेश्चन लिखो, लिखो चित्र में चुंबकीय क्षेत्र बी का मान ज्ञात करें। चित्र में चुंबकीय क्षेत्र बी का मान ज्ञात करें। चित्र में चुंबकीय क्षेत्र बी का मान ज्ञात करें। ऐसा क्वेश्चन आया भी था एग्जाम में, है ना। बोला चित्र में चुंबकीय क्षेत्र बी का मान ज्ञात करें। एक चित्र दिया हुआ है ऐसा, ऐसा दिया हुआ है ना, और इसकी त्रिज्या दिया हुआ है आर, इसकी त्रिज्या क्या दिया हुआ बोलो आर, और इससे बहने वाला current दिया है आई, इसके सेंटर पर चुंबकीय क्षेत्र बी का मान पूछा है। समझ में आ गया कि नहीं? कहां पर बोलो? सेंटर पर। क्लियर हुआ बात? दूसरा दिया हुआ था, ये पहला वाला पिक्चर है, दूसरा वाला में बोला था ऐसा ऐसा ये है, और इसके सेंटर पर magnetic field बी का मान बताओ, इससे भी बहने वाला current कितना है बोलो आई है, और ये वाला एंगल दिया है 60 डिग्री, कितना दिया बोलो 60 डिग्री। चलो बताओ क्या होगा इसका आंसर फटाफट, ये एग्जाम में पूछा हुआ है। देखो सबसे पहली बात बहुत सिंपल है, पूरे वृत्ताकार तार के कारण चुंबकीय क्षेत्र का मान बताओ तो बाबू, B equal to आंख बंद करके बोल देगा mu naught I by 2R, बोला है ना। तो पूरे वृत्ताकार तार के कारण इसके केंद्र पर magnetic field B का मान होगा mu naught I by 2R, तो आधे तार के कारण आधा magnetic field होगा, बोला है ना। यानी कि इस वृत्ताकार तार के कारण जो magnetic field का जो भी वैल्यू आएगा वो B equal to कितना आएगा बोलो mu naught I by 2R, और बट्टा क्या होगा बोलो 2 होगा कि नहीं होगा। तो इसका आ गया आंसर B equal to होगा mu naught I by 4R। Clear? Mu naught I by क्या हो गया 4R। अच्छा इसके लिए अगर बोले तो ये क्या है, एक वृत्त का छठा भाग है, बोलो हाँ या ना। ये वृत्त का कितना भाग है, तो magnetic field भी कितना भाग होगा, छठा भाग होगा, अरे बोलो हाँ या ना। तो खेल खत्म। यहाँ भी अगर पूरा वृत्ताकार तार होता तो पूरे वृत्ताकार तार के कारण magnetic field का वैल्यू आएगा mu naught I by 2R। अरे बोलो यार, तो अगर magnetic field इसके लिए निकालना है तो ये कितना भाग है बोलो, छठा भाग है। मतलब यहाँ पे जो magnetic field बी का वैल्यू आएगा वो आएगा mu naught I by 2R और बटा क्या होगा 6। क्या बातें समझ में आया? तो यहाँ से कर दो तो आएगा बी इक्वल टू आ जाएगा बोलो mu naught I by 2LR, mu naught I by क्या होगा 2LR। खेला खत्म। चलो लिखो,
बट्टा में ऐसा लिखा जाएगा, 2r से इंटू होगा ना वहाँ बट्टा 2r से इंटू होगा, बट्टा वट्टा का
ठीक तो लिखे हैं, ये पट्टा नीचे आ जाएगा ना, कैसे क्या, यहाँ b/2 लिखते हैं ना, b/2 लिखते हैं ना, तो b/2 की जगह क्या लिखेंगे, यही वाला टर्म लिखेंगे ना, यही होगा ना, और ये टर्म कहाँ चला जाएगा नीचे बट्टा में,
कैसे और का टर्म होना चाहिए और ऊपर।
समझा? तुम्हारा मैथ खराब है, मेरा कोई गलती नहीं है। चलो लिखो, होता है ऐसा, देख रहा है, हम ही को बोल रहा था, ये कहाँ गया, वहां देखो,
वो हमें करेगा आपका भी।
मारेंगे ना अभी।
आपका ही सिस्टम है।
अरे बाप रे,
सर
हो गया, हो गया ना, हुआ लिखे हैं। चलो क्वेश्चन लिखो, क्वेश्चन लिखो, क्वेश्चन लिखो। किसी वृत्ताकार कुंडली के केंद्र के अक्षीय स्थिति पर, किसी वृत्ताकार कुंडली के केंद्र के, किसी वृत्ताकार कुंडली के केंद्र के, लिखा, किसी वृत्ताकार कुंडली के केंद्र के लिखा ना, अक्षीय स्थिति पर, किसी वृत्ताकार कुंडली के केंद्र के अक्षीय स्थिति पर, किसी वृत्ताकार कुंडली के केंद्र के अक्षीय स्थिति पर चुंबकीय क्षेत्र के व्यंजक को प्राप्त करें, चुंबकीय क्षेत्र के व्यंजक को प्राप्त करें। किसी वृत्ताकार कुंडली के केंद्र के, अरे लिखा ना यार, किसी वृत्ताकार कुंडली के केंद्र के चुंबकीय क्षेत्र के, सॉरी, किसी वृत्ताकार कुंडली के केंद्र के अक्षीय स्थिति पर चुंबकीय क्षेत्र बी के व्यंजक को प्राप्त करें, है ना। देखो सुनो, यहां देखो, यहां ये मान लो एक वृत्ताकार कुंडली है, सुनो सुनो सुनो, ये वृत्ताकार क्या है बोलो, कुंडली। यहां देखो, ओए यहां देखो, ये देखो किसी वृत्ताकार कुंडली है, बोला है ना, इस वृत्ताकार कुंडली का केंद्र यहां होगा और इस वृत्ताकार कुंडली के क्या जाएंगे बोलो, अक्षीय स्थिति, मतलब आगे जाएंगे, और अक्षीय स्थिति पर एक बिंदु क्या होगा बोलो, P, और P बिंदु पर हमें क्या निकालना है, चुंबकीय क्षेत्र B का व्यंजक। क्या बात समझ में आ गया कि नहीं? तो देखो मान लो, माना कि यहाँ एक वृत्ताकार कुंडली है या फिर वृत्ताकार तार है, अरे एन से मल्टीप्लाई कर देंगे कुंडली बन जाएगा यार, कितना बार बताएं हम तुम लोग को। तो यहाँ देखो ये वृत्ताकार क्या है बोलो, कुंडली है, और इस वृत्ताकार कुंडली में एन आ जाएगा, बोलो हाँ या ना। तो मान लो एक वृत्ताकार कुंडली, इस वृत्ताकार कुंडली का केंद्र क्या है, ओ है, इस वृत्ताकार कुंडली का केंद्र ओ है, और इसके अक्षीय स्थिति पर बोला है ना, कहां पर, इसके, तो इसके अक्षीय स्थिति पर आगे बढ़ेंगे, इसके अक्षीय स्थिति पर यहां पर एक बिंदु क्या है बोलो, P, और P बिंदु पर हमें चुंबकीय क्षेत्र के व्यंजक को प्राप्त करना है। समझ में आ गया कि नहीं? P बिंदु पर चुंबकीय क्षेत्र के व्यंजक को प्राप्त कर, तो यहां पर P बिंदु पर हमको magnetic field B का वैल्यू निकालना है। किसका वैल्यू निकालना है? magnetic field B का। क्लियर है? अब ध्यान से सुनो, हम पूरा कहानी समझा रहे हैं। मान लो एक वृत्ताकार तार है और एन से लास्ट में मल्टीप्लाई कर देंगे तो क्या बन जाएगा बोलो, कुंडली। पढ़ाएं तो मान लो एक तार से कारण चुंबकीय क्षेत्र निकाल लेंगे, बाद में किसे मल्टीप्लाई कर देंगे, एन से, तो क्या बन जाएगा बोलो, कुंडली। तो तार के लिए पहले निकाल लेते हैं, बोलो हाँ या ना, या फिर एन को लेके साथ में चलेंगे, एक ही बात है, जो करना है करना, ठीक है। तो देखो ये मान लो एक वृत्ताकार कुंडली, इससे एंटी क्लॉकवाइज दिशा में धारा प्रवाहित हो रही है, कौन सा दिशा में, एंटी क्लॉकवाइज दिशा में धारा प्रवाहित हो रही है, बोलो हाँ या ना। और इस वृत्ताकार तार का केंद्र O के अक्षीय स्थिति पर एक बिंदु क्या है, P है, जहां हमें चुंबकीय क्षेत्र के व्यंजक को प्राप्त करना है। कोई दिक्कत है? लिखो जल्दी लैंग्वेज फटाफट लिखो। माना कि एक वृत्ताकार कुंडली है जिसका केंद्र O तथा त्रिज्या कैपिटल R है, तथा त्रिज्या कैपिटल R है।
फिर से बोलिए सर, माना कि
माना कि एक वृत्ताकार कुंडली है जिसका केंद्र O और त्रिज्या कैपिटल R है, त्रिज्या कैपिटल R है, लिख लिया, त्रिज्या कैपिटल R है। इसके केंद्र के अक्षीय स्थिति पर, इसके केंद्र के अक्षीय स्थिति पर, इसके केंद्र के अक्षीय स्थिति पर लिख सकता है आर दूरी पर, स्मॉल are दूरी पर, इसके केंद्र के अक्षीय स्थिति पर स्मॉल are दूरी पर, इसके केंद्र के अक्षीय स्थिति पर स्मॉल are दूरी पर एक बिंदु P है। इसके केंद्र के अक्षीय स्थिति पर आर दूरी पर एक बिंदु P है, एक बिंदु P है, जहां हमें चुंबकीय क्षेत्र के व्यंजक को प्राप्त करना है, जहां हमें चुंबकीय क्षेत्र के व्यंजक को प्राप्त करना है। एक बिंदु P है जहां हमें चुंबकीय क्षेत्र के व्यंजक को क्या करना है बोलो, प्राप्त करना है। चलो, जहां हमें चुंबकीय क्षेत्र के व्यंजक को क्या करना है बोलो, प्राप्त करना है। ठीक है, ठीक है, ठीक है।
जहां हमें चुंबकीय क्षेत्र के व्यंजक को क्या करना है, प्राप्त करना। ठीक है, चलो बहुत अच्छा बहुत अच्छा। देखो देखो देखो, हुआ यहां तक, गौर से सुनना। इस वृत्ताकार तार के एक छोटा सा भाग, याद है ना कहानी, इस वृत्ताकार तार के एक छोटा सा भाग क्या लेंगे बोलो, डीएल। इस वृत्ताकार तार के एक छोटे से भाग डीएल से अक्षीय स्थिति, सॉरी डीएल से कितना दूरी पर बोलो, ये मान लो एक्स दूरी है, इस बार कितना दूरी है, एक्स दूरी है। इस वृत्ताकार तार के एक छोटे से भाग डीएल के कारण पी बिंदु पर चुंबकीय क्षेत्र आएगा according to Biot Savart law. छोटा सा भाग किसके लिए होता था, बायोट सेवार्ट लॉ। बोलो हाँ या ना, याद है ना, भूल गया? किसी लंबे सीधे टेढ़ा मेढ़ा तार के एक छोटे से भाग डीएल से आर दूरी पर चुंबकीय क्षेत्र का मान dB equal to mu naught by 4 pi, बोलो हाँ या ना, I dl sine theta by r square, बोलो हाँ या ना। इस बार यहां से यहां तक का डिस्टेंस एक्स है, यहां से यहां तक का डिस्टेंस कितना है, तो यहां आर को मिटा के हम लोग एक्स लिख देंगे, बोलो हाँ या ना, तो हो जाएगा कितना बोलो, एक्स स्क्वायर होगा। तो इस वृत्ताकार तार का एक छोटा सा भाग डीएल के कारण पी बिंदु पर चुंबकीय क्षेत्र dB equal to होगा, dB equal to होगा म्यू नॉट बाई, बोलो यार, mu naught by 4 pi I dl sine theta by r square, x square, क्या हो जाएगा बोलो, एक्स स्क्वायर। बहुत अच्छा, बोलो हाँ या ना। अगर तुम लोग को देख रहा है अगर अच्छा से, तो ये कैपिटल आर, ये स्मॉल are, ये लंब लग रहा है, ये आधार लग रहा है, ये क्या लग रहा है, कर्ण। अरे बोलो, ये परपेंडिकुलर, ये बेस और ये हाइपोटेन्यूज। तो यहाँ x का वैल्यू आ जाएगा x equal to root under, याद आया, x equal to root under small r का whole square plus capital R का, बोलो कोई तकलीफ नहीं ना, समझ में आ गया, बोलो हाँ या ना। तो लिखो, बाद में पिक्चर ड्रॉ करना, एक लाइन लिख लो और लिखो, इस वृत्ताकार तार के एक छोटे से भाग डीएल के कारण, इस वृत्ताकार तार के एक छोटे से भाग डीएल के कारण, इस वृत्ताकार तार के एक छोटे से भाग, बोलो यार डीएल के कारण, इस वृत्ताकार तार के एक छोटे से भाग डीएल के कारण, इस वृत्ताकार तार के एक छोटे से भाग, जल्दी बोलो, डीएल के कारण, इस वृत्ताकार तार के एक छोटे से भाग डीएल कर, हाँ, इस वृत्ताकार तार के एक छोटे से भाग डीएल के कारण पी बिंदु पर चुंबकीय क्षेत्र, पी बिंदु पर चुंबकीय क्षेत्र लिखो dB equal to mu naught by 4 pi I dl sine theta by r square according to Biot Savart law. लिखा, फिर से बता दे रहे हैं, इस वृत्ताकार तार के एक छोटे से भाग डीएल लिखा, बोलो, इस वृत्ताकार तार के एक छोटे से भाग डीएल लिखा कि नहीं, के कारण पी बिंदु पर चुंबकीय क्षेत्र dB equal to mu naught by 4 pi I dl sine theta by x square होगा, आर स्क्वायर नहीं होगा, क्या होगा बोलो, एक्स स्क्वायर, क्योंकि यहां से यहां तक का डिस्टेंस कितना है, एक्स है, दिख रहा है ना। चलो तो ये होगा, लिखो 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 हाँ पिक्चर ड्रॉ करो, नहीं तो और थोड़ा रुक जाओ, बाद में करना, थोड़ा सा रुक जाओ, और थोड़ा बाद, और थोड़ा बाद करना, और थोड़ा बाद लिखना। देखो देखो देखो, क्या यहाँ तक क्लियर हुआ बोलो। इस वृत्ताकार तार के एक छोटे से भाग डीएल के कारण पी बिंदु पर चुंबकीय क्षेत्र dB equal to mu naught by 4 pi I dl sin theta by x square। अरे भाई आर स्क्वायर होता आर होगा डिस्टेंस, तो आर स्क्वायर, यहां से यहां तक डिस्टेंस कितना है एक्स है, तो एक्स स्क्वायर, बोलो हाँ या ना। अच्छा रुको रुको रुको, अगर यहां पर हम लोग डीबी का डायरेक्शन निकाल रहे थे, याद है, तो डीबी का डायरेक्शन यहां पर परपेंडिकुलर आया था, याद आया? यहां पर डीबी का डायरेक्शन क्या होता था बोलो, अरे राइट हैंड रूल याद है ना, भूल गया। इस पॉइंट पर खींचा गया एक टेंजेंट ऐसे जाता था, बोलो हाँ या ना। तो डीबी का डायरेक्शन यहां पर भी जो डीबी का डायरेक्शन होगा परपेंडिकुलर होगा कि नहीं होगा, परपेंडिकुलर होगा, बोलो हाँ या ना। इस डिस्टेंस के साथ क्या होगा बोलो, परपेंडिकुलर। रुको रुको रुको, एक और क्या हुआ देखो यहां। अच्छा एक बात बताओ, जिस तरह हम ऊपर निकाले इस तार के कारण एक छोटे से भाग डीएल के कारण इधर magnetic field dB equal to mu naught by 4 pi I dl sin theta by x square होगा ना, उसी तरह इधर भी तो निकाल सकते हैं हम चाहें तो, बोलो हाँ या ना। यहां पर एक तार क्या है, छोटा सा भाग क्या है बोलो डीएल, और डीएल के कारण पी पॉइंट पर magnetic field, बोलो हाँ या ना, इस पॉइंट पर magnetic field, अरे आएगा ना, इस पर भी इतना ही आएगा, नहीं आएगा। अच्छा दोनों का जो डायरेक्शन है, यहां पर जो डीबी का डायरेक्शन होगा परपेंडिकुलर होगा कि नहीं होगा बताओ, परपेंडिकुलर होगा, बोला ये 3D picture है, समझाने में थोड़ा टफ होगा, बट परपेंडिकुलर होगा इतना तो समझ में आ ही गया। अरे भाई क्या कर रहा है तू लोग, कहाँ ध्यान है। देखो यहाँ डीएल है, यहां से आर डिस्टेंस पर magnetic field P equal to dB आया था, बोलो हाँ या ना, और डीबी का डायरेक्शन यहां पर परपेंडिकुलर आया था, याद है दिखाए थे बोर्ड के तल के लंबवत अंदर की ओर, तो तल के लंबवत का मतलब क्या होता है, परपेंडिकुलर। हिंदी वाला लड़का है, समझ तो रहा ही होगा, बोला हाँ या ना। तो यहां पर यानी कि डीबी का डायरेक्शन इसके साथ क्या डिग्री, देखो तो 90 डिग्री पर है, मतलब यहां पर भी जो डीबी का डायरेक्शन वो आएगा क्या आएगा बोलो 90 डिग्री, तो यहां से हम 90 डिग्री बना देते हैं, इतना तो समझ ही गया, बोलो हाँ या ना। तो सिंपली बात बता दी, इसको आगे बढ़ा के डीबी का डायरेक्शन दिखा देते हैं, बोलो हाँ या ना, और इसको आगे बढ़ा के डीबी का डायरेक्शन दिखा देते हैं, अरे बोलो यार। और ये जो डीबी का डायरेक्शन इसके साथ परपेंडिकुलर होगा, बोलो हाँ या ना, इन दोनों के साथ दिख भी रहा है, दिख भी रहा है कि नहीं दिख रहा है, क्लियर है? अरे बोलो, थक गए यार हम। अच्छा रुको रुको रुको, एक मिनट एक मिनट, हमको निकालने कहां बोला है magnetic field, याद है? इस वृत्ताकार तार के केंद्र के अक्षीय स्थिति पर, कहां पर? अक्षीय मतलब एक्सिस पे, तो एक्सिस तो ये वाला है, बोलो हाँ या ना, ये वाला क्या है बोलो एक्सिस, बोलो हाँ या ना। अब देखो अगर गौर से देखो, अगर हम ये इसको एक्सिस बोले, इसको वर्टिकल बोले, दिखाई दे रहा है, इसको वर्टिकल बोले, तो क्या ये रिजल्टेंट फोर्स की तरह नहीं लग रहा है? ओहो बोलो। अब गौर से सुनना, गौर से सुनना, गौर से सुनना। मान लो सपोज करो कि ये एंगल थीटा है, ये एंगल क्या है? अगर ये एंगल थीटा होगा, ये वाला एंगल कितना होगा? 90 माइनस थीटा, बोला है ना। अरे भाई ये तो 90 है इधर, तो ये होगा 90 माइनस थीटा। अच्छा एक बात बताइए, ये भी तो 90 है, ओहो, तो ये 90, बोला है ना, तो ये पूरा एंगल 90 है, दिखाई दे रहा है। ये एंगल कितना है 90 माइनस, ये वाला एंगल क्या होगा? होगा ना, दोनों को जोड़ के 90 आना चाहिए, ये दोनों एंगल को जोड़ के कितना आना चाहिए 90, और इन दोनों जोड़ के भी क्या आना चाहिए 90, मतलब ये थीटा ये थीटा बराबर। क्या समझ में आया? अच्छा अब कहानी याद करो, अगर तुम लोग को वेक्टर थोड़ा सा याद है तो मजा आ जाएगा। लो हम पढ़ाए थे अगर कोई वेक्टर ए है, याद आया, अगर कोई दूसरा वेक्टर क्या है, बी है, और इसके बीच में रिजल्ट वेक्टर क्या है, आर है, और ये वाला एंगल सपोज करो क्या है बोलो, थीटा, तो थीटा वाले डायरेक्शन में, याद आया, हाँ थीटा वाले direction vector B equal to R cos theta, कोई तकलीफ? और इसके परपेंडिकुलर डायरेक्शन में vector A equal to R sine theta, याद आया ना? तो बताओ एक बात बताओ, यहाँ पे रिजल्टेंट वेक्टर क्या है, डीबी है, बोल यार क्या है बोलो, डीबी। तो इसके परपेंडिकुलर डायरेक्शन में क्या होगा जल्दी बताओ, डीबी कॉस थीटा, अरे बोलो हाँ या ना। और इसके सॉरी इधर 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 थीटा वाले डायरेक्शन में क्या होगा, डीबी कॉस थीटा, और इसके परपेंडिकुलर डायरेक्शन में क्या होगा, डीबी साइन थीटा। बहुत अच्छा, वेरी गुड। अरे बोलो हाँ या ना। अब देखो यहाँ इधर देखो, ये एंगल थीटा तो ये भी एंगल क्या होगा बोलो, थीटा। अरे बोलो तो थीटा वाले डायरेक्शन में जल्दी बताओ यहाँ क्या होगा, डीबी कॉस थीटा। अरे बोलो यार, इसके परपेंडिकुलर डायरेक्शन क्या होगा, डीबी साइन थीटा। अब कहानी याद करो कि अगर दो वेक्टर अपोजिट डायरेक्शन में है तो कैंसिल कर देते हैं, अगर सेम है तो क्या, ये देखो नीचे तरफ लगने वाला दिख रहा है, नीचे तरफ आने वाला जो magnetic field है वो डीबी कॉस थीटा है, अपोजिट डायरेक्शन में है। ऊपर तरफ आने वाला भी जो दिख रहा है वो डीबी कॉस थीटा, सेम ही मैग्नीट्यूड है बट अपोजिट डायरेक्शन में है, तो ये दोनों आपस में एक दूसरे को कैंसिल, बोला हाँ या ना। सिर्फ एक्सिस में बचा क्या, डीबी डीबी साइन, जोर से बोलो यार डीबी, और दोनों सेम डायरेक्शन में तो सेम डायरेक्शन वाला को जोड़ देते हैं। अच्छा एक बात बताओ, थोड़ा रुको, सिर्फ ये दोनों छोटा छोटा के लिए आया dB sine theta dB sine theta, बोलो हाँ या ना, दोनों सेम डायरेक्शन। अगर मान लो हम यहां पे एक छोटा सा कट करते हैं, अरे बोलो यार, तो इसके कारण भी इधर कितना आता डीबी, इसके इधर का लिए भी कितना आता डीबी, यहाँ पे हर एक पार्ट पर छोटा छोटा कट करते तो इधर कितना आता डीबी, तो सेम डायरेक्शन में सबको जोड़ देते थे, जोड़ देंगे कि नहीं, तो निकलेंगे dB sine theta plus dB sine theta. और हम लोग पढ़े हैं इतना जोड़ने से अच्छा हम लोग पढ़े थे इंटीग्रेशन, क्या पढ़े थे कि किसी एक छोटा पार्ट का इंटीग्रेशन करता है तो क्या आता है, बड़ा पार्ट। तो बताओ इस छोटे भाग का, बोलो घर से सुनना, इस वृत्ताकार तार के एक छोटे से भाग डीएल के कारण इसके एक्सिस पर magnetic field कितना आया, डीबी आया ना, कितना आया डीबी, डीबी साइन थीटा। तो पूरे वृत्ताकार तार के कारण इसके सेंटर के एक्सिस पर magnetic field का मान क्या होगा, इंटीग्रेशन डीबी साइन थीटा। समझ में आया? तो करना क्या है, इंटीग्रेशन करना है। क्या करना है? क्लियर हुआ? छापो। यहां तक लिखा कि नहीं लिखा? यहां तक लिख लिया है ना? चलो चलो उसको छापो एकदम साइड में, तो प्यार से छापो एकदम, हाँ छापो।
लिखा कि नहीं लिखा?
इतना जल्दी आप बैठिए जरा आराम।
<laughs> ठीक ठीक, कोई बात नहीं, चल लिखो।
मोबाइल से दूसरा काम
क्या बात कर रहा है तुम? <laughs>
अपने अपने से बात कर रहा है।
सर समझ गया, नहीं समझ।
आपका दिमाग इतना एडवांस हो गया कि तुरंत वहाँ पे।
क्या हुआ? तो फ्यूज हो जाएगा आंख ठोक, क्या ऐसा कर रहा तुम? उसको दे दो ना,
ना इसमें HD दिख रहा है।
HD दिख रहा है, दे दो उसको, HD दिखेगा अभी।
ना वो बात तो खराब हो जाएगा और तो चश्मा कौन भरेगा।
नहीं हुआ अभी तक तो चुपचाप बैठा हुआ है, बोलो।
इसको भी छापना छोटा वाला में।
हाँ छोटा वाला छापो, दिमाग में है तो छोड़ दो, वो तो नहीं होगा दिमाग में, कंफर्म है हमको, तो छाप लो साइड में, है दिमाग में तो अच्छी बात है, तो लिख लो ना कोना वोना में कहीं पे, क्या दिक्कत है, कहीं कोपचे उपचे में लिख लो।
Vector B R cos theta इसका वाला है ना, उसका वाला
किसका वाला है मतलब
नीचे वाला वेक्टर बी आर cos नहीं, ऊपर ऊपर।
इधर तो बोले ये वाला, तो ये वाला देखो हम पढ़ाए थे कि जिस डायरेक्शन में जो थीटा वाला डायरेक्शन होगा, ये थीटा वाला डायरेक्शन है, तो थीटा वाले डायरेक्शन में कितना होता है आर कॉस थीटा, और जिधर थीटा नहीं होगा उधर क्या होता है आर साइन। यहाँ भी देखो वही किए हैं, इधर थीटा तो आएगा आर कॉस थीटा, समझा कि नहीं? हाँ देखो यहां तक तो पूरा कहानी समझा दी है। ये कहानी में ये दोनों ऊपर वाला और नीचे वाला क्या हो जाएगा बोलो, कैंसिल होगा ना, सिर्फ बचा एक्सिस में, और एक्सिस में ही निकालने बोला है, बोला है ना, तो सबको जोड़ देंगे। दोनों का डायरेक्शन क्या है अलग अलग, और दोनों का मैग्नीट्यूड क्या है सेम। ऊपर तरफ कितना है डीबी कॉस थीटा, अरे बोलो यार ऊपर तरफ कितना है डीबी, और नीचे तरफ भी कितना है डीबी कॉस थीटा ही है, बट डायरेक्शन क्या है अपोजिट। वहीं पढ़ाए थे क्या अगर कोई वेक्टर है इधर 10 न्यूटन, इधर कोई वेक्टर है 10 न्यूटन, तो यहां पर क्या होगा बोलो, टोटल फोर्स क्या हो जाएगा जीरो, इधर और इधर दोनों क्या हो गया बराबर, दोनों डायरेक्शन अपोजिट है, बोलो हाँ या ना। और जब दो वेक्टर सेम डायरेक्शन में होते तो जोड़ दिया जाता है। और सिंपली एक कहानी पढ़ाए हैं कि जब भी किसी छोटे पार्ट को देखो, जोड़, इंटीग्रेशन का मतलब ही क्या होता है जोड़ना, तो किसी एक छोटे पार्ट को ले लो और बड़ा पार्ट अगर निकालना तो कैसे निकालेंगे, मान लो इस पूरे वृत्ताकार तार के लिए निकालेंगे तो क्या करेंगे, या तो एक तरीका है कि सर इस तरह छोटा छोटा बार बार निकालो, इधर dB sine theta dB sine theta dB sine theta dB sine, समझ रहा है कि नहीं, सबको ऐसे जोड़ के को निकाल सकते हैं, एक ये तरीका है। या तो एक तरीका यह है कि एक छोटा सा भाग का निकाल लो magnetic field, बोलो हाँ या ना, और उसका क्या कर दो इंटीग्रेशन, टोटल का निकल जाएगा। बोलो पढ़ाया नहीं सब, तो भी तो समझ रहा है, तो फिर दिक्कत क्या है। चलो देखो अब यहाँ पे देखो तुम लोग को पढ़ा रहे थे, ध्यान से सुनना, पढ़ा रहे थे कि इस वृत्ताकार तार का एक छोटा सा भाग डीएल के कारण, यहाँ पी पॉइंट था याद है ना, पी पॉइंट पर magnetic field आया dB equal to mu naught by 4 pi I dl sine theta by x square होगा ना। अब गौर से देखो थीटा क्या था याद है, थीटा क्या था बायोट सावर्ट लॉ में, थीटा था magnetic field डीबी याद है, और current के बीच का डायरेक्ट सॉरी के बीच का एंगल, यही था ना। अब गौर से देखो यहां पे यहां पे देखो, यहां पे देख रहा है, यहां पर जो current का डायरेक्शन होगा, बोले सर यहां पे एक टेंजेंट ड्रॉ करेंगे ऐसे, बोलो हाँ या ना, ये क्या बताएगा, बोलो current का डायरेक्शन। इन दोनों के बीच का एंगल कितना दिख रहा है, 90 डिग्री दिख रहा है कि नहीं। यहां पर भी अगर ड्रॉ करें तो ऐसे, बोला हाँ या ना, इन दोनों के बीच का एंगल कितना डिग्री है, 90। अरे बात को समझो यार, बात को समझो। देखो मान लो ये सर्कल है, दिख रहा है कि नहीं, ये सर्कल है, अरे देख रहा है ना, ये मान लो सर्कल है और इस सर्कल का सेंटर बीच में है और एक्सिस उधर है, अरे बोलो हाँ या ना। तो current अगर ऐसे पास हो रहा है, अरे बोलो अगर current ऐसे पास हो रहा है तो यहां पर टेंजेंट ड्रॉ ऐसे ही जाएगा, अरे बोलो, और एक है ऐसे है, दिखाई दे रहा है कि नहीं, तो एक ऐसे है और एक ऐसे current जा रहा है ऐसे, तो इन दोनों के बीच का एंगल कितना डिग्री, कैसे समझाएं, कुछ है यहाँ पर रिंग वगैरह हो गया ना। देखो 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 समझा देते हैं, ऐसे समझा देते हैं। देखो ये मान लो current ऐसे जा रहा है या फिर ऐसे पास हो रहा है, बोलो हाँ या ना, ऐसे ही पास हो रहा है, तो यहां पर टेंजेंट ऐसे आएगा current का डायरेक्शन, अरे बोलो, और यहां पे है एक्स का डायरेक्शन ऐसे गया है, तो इन दोनों के बीच का एंगल कितना डिग्री, 90। क्या फील आया, अरे बोलो हाँ या ना। तो ये जो एंगल है कितना डिग्री है, बोलो 90। अरे समझा कि नहीं, समझ गया ना। तो यहाँ पे थीटा इक्वल 90 डाल दे, बोलो यार फटाफट बोलो क्या डाल दें, तो डीबी इक्वल टू कितना आया, डीबी इक्वल टू आया mu naught by 4 pi I dl, और बाई क्या होगा एक्स। इसको इक्वेशन नंबर फर्स्ट करेंगे, बोला हाँ या ना, या फिर छोड़ दो यहाँ पे, इतना तो समझ में आया, अरे बोलो ना, यहां तक तो लिखो, यहां तक हमको कहां पर निकालना है जल्दी बताओ, magnetic field का वैल्यू इस वृत्ताकार तार के केंद्र के अक्षीय स्थिति पर, यही ना। तो ध्यान से सुनना, इस वृत्ताकार तार के एक छोटे से भाग डीएल, ध्यान से सुनना, इस वृत्ताकार तार के एक छोटे से भाग डीएल के कारण बोलो इसके अक्षीय स्थिति पर चुंबकीय क्षेत्र का मान कितना आया, डीबी साइन थीटा, कितना आया है, डीबी साइन। तो लिखो नीचे, देखो इस वृत्ताकार तार के एक छोटे से भाग डीएल, इस वृत्ताकार तार के एक छोटे से भाग डीएल के कारण, छोटे से भाग डीएल के कारण लिखा, इस वृत्ताकार तार के एक छोटे से भाग डीएल के कारण वृत्ताकार तार के केंद्र के, वृत्ताकार तार के केंद्र के वृत्ताकार तार के केंद्र के अक्षीय स्थिति पर, वृत्ताकार तार के केंद्र के, लिखा, वृत्ताकार तार के केंद्र के अक्षीय स्थिति पर चुंबकीय क्षेत्र, वृत्ताकार तार के केंद्र के अक्षीय स्थिति पर चुंबकीय क्षेत्र कितना आया बोलो तो डीबी साइन थीटा। कितना आया भाई? DB sine theta. लिख सकते हैं बी इक्वल टू आया है डीबी साइन थीटा। अरे यही आया ना, नहीं आया क्या? यही आया ना। इस वृत्ताकार तार के एक छोटे से भाग डीएल के कारण इसके वृत्ताकार तार के केंद्र के अक्षीय स्थिति पर चुंबकीय क्षेत्र का मान कितना आया देखो तो डीबी साइन थीटा। यही है कि नहीं है बोलो? अब हमको निकालिए किसके लिए आया बोलो तो एक छोटे से तार डीएल के लिए, बोलो है ना। इस छोटे से भाग डीएल के लिए इस तार के केंद्र के अक्षीय स्थिति पर चुंबकीय क्षेत्र का मान आया डीबी साइन थीटा। तो इस पूरे वृत्ताकार तार के कारण इसके केंद्र के अक्षीय स्थिति पर चुंबकीय क्षेत्र का मान कितना होगा? बोले sir B equal to integration dB sine theta. बोलो हाँ या ना? क्या क्लियर हुआ? ये समझ गया तुम लोग, बहुत अच्छा। लिख लो, लिखो अतः, लिखो अतः, लिखा, लिखो अतः, लिखो पूरे वृत्ताकार तार के कारण। हाँ ये लिखा, ये लिखने के बाद, ये लिखने के बाद, ये लिखना, ये लिखने के बाद ये लिख लिया है ना। लिखो अतः पूरे वृत्ताकार तार के कारण, पूरे वृत्ताकार तार के कारण, अरे लिखा कि नहीं, पूरे वृत्ताकार तार, बहुत अच्छा, पूरे वृत्ताकार तार के कारण इसके केंद्र के अक्षीय स्थिति पर, पूरे वृत्ताकार तार के कारण इसके केंद्र के अक्षीय स्थिति पर, पूरे वृत्ताकार तार के कारण इसके केंद्र के, बोलो जल्दी, अक्षीय स्थिति पर चुंबकीय क्षेत्र, अक्षीय स्थिति पर चुंबकीय क्षेत्र कितना हो जाएगा बोलो? dB equal to integration dB, sorry B equal to integration dB sine theta. क्या समझा? लैंग्वेज लिखने के बाद क्या समझ में आया? टेंशन मत लो, मैं एक बार और समझा दे रहा हूं, टेंशन मत लो यहां तक, उसके बाद ही कंप्लीट करेंगे, मिटा देंगे इसको। यहां तक लिख लिया है, चलो मैं एक बार और रिपीट करके समझा दूं बढ़िया से। मिटाए हैं जल्दी बोलो। देखो देखो यहां ध्यान से सुनना, ध्यान से सुनना, ध्यान से सुनना। एक बात समझाएं कि इस वृत्ताकार तार के एक छोटे से भाग डीएल के कारण पी बिंदु पर चुंबकीय क्षेत्र, बोलो बायोट सेवार्ट के नियम के अनुसार, तो बायोट सेवार्ट के नियम के अनुसार पढ़ें कि dB equal to mu naught by 4 pi, बोलो यार I dl sine theta by क्या होगा, एक्स स्क्वायर। यहां से यहां तक डिस्टेंस कितना है, एक्स, तो होगा बोलो एक्स स्क्वायर, यही होगा ना। तो बताओ यहाँ डीबी पता है कि current का, बोलो current का और डीबी का या के बीच का एंगल कितना डिग्री है बोलो 90, अरे यही है ना। तो बताओ 90 डिग्री है तो खेल खत्म करो ना, यहाँ कितना डिग्री आ जाएगा, तो होगा बोलो mu naught by 4 pi, mu naught by, और कितना हो जाएगा I D L, और बाय क्या होगा बोलो एक्स स्क्वायर। ये तो समझ गया। अब देखो इस वृत्ताकार तार के एक छोटे से भाग डीएल के कारण, किसके कारण बोलो, इस वृत्ताकार तार के एक छोटे से भाग डीएल के कारण, अरे बोलो है ना, डीएल के कारण इस वृत्ताकार तार के केंद्र के अक्षीय स्थिति पर, कहां पर चुंबकीय क्षेत्र का मान कितना आया है डीबी साइन थीटा, तो चुंबकीय क्षेत्र बी इक्वल टू आया बोलो डीबी साइन थीटा, अरे बोलो है ना। तो पूरे वृत्ताकार तार के कारण, किसके कारण, तो पूरे वृत्ताकार तार के कारण इसके केंद्र के अक्षीय स्थिति पर चुंबकीय क्षेत्र का मान कितना हो जाएगा बोलो सर पूरे के लिए निकालना है तो इसे क्या करेंगे इंटीग्रेशन डीबी साइन थीटा, बोला है ना, डीबी का वैल्यू ऊपर में आया हुआ है, नहीं आया है तो निकालो ना, सोच क्या रहा है। तो होगा बोलो mu naught, sorry integration mu naught by 4 pi बोलो, और क्या होगा I D L by क्या होगा एक्स स्क्वायर, और यहाँ क्या होगा बोलो साइन थीटा, अरे बोलो यार क्या होगा साइन थीटा। अब जो जो जानता है, जो जो कांस्टेंट है उसको इंटीग्रेशन से क्या करेंगे बाहर, तो जो जो बाहर है बाहर को रुपये से लो, तो बोले म्यू नॉट बाई क्या होगा बोलो 4 पाई, म्यू नॉट बाई क्या होगा 4, और क्या होगा भाई है आई बाई, देखो आई साइन थीटा और बाई क्या होगा बोलो एक्स स्क्वायर, अरे होगा ना, और इंटीग्रेशन क्या होगा बोलो डीएल। समझ में आ गया, इंटीग्रेशन क्या होगा डीएल। जल्दी उतारो फटाफट, बोलिए कोई तकलीफ है? नहीं होगा, इसमें क्या तकलीफ होनी बात है कि नहीं, तो सिंपल है। चलो हो गया। अब हम लोग साइन थीटा का वैल्यू निकालेंगे, किसमें निकालेंगे बोलो साइन, देखो यहाँ थीटा दिख रहा है एंगल, बोलो तो इस ट्रायंगल से, इस राइट एंगल ट्रायंगल, बोलो हाँ ये ना, अरे समकोण त्रिभुज क्या तुम लोग कर रहा है यार, यहाँ समकोण त्रिभुज से हम निकाल सकते हैं, लिखना है तो लिख लो, नहीं लिखना है तो सीधे निकाल लो। बोलो साइन थीटा निकालेंगे कि नहीं, तो साइन थीटा इक्वल क्या होगा बोलो पी बाय एच, तो sine theta equal to P का वैल्यू बोलो जल्दी, पी का वैल्यू कैपिटल आर और एच का वैल्यू कितना होगा एक्स, बोलिए एक्स का वैल्यू क्या होगा, तो यहाँ साइन थीटा का वैल्यू क्या लिख सकते हैं बोलो आर बाई एक्स लिख सकते हैं ना, यहाँ डालो, सोच क्या रहा, मिटा देते ऊपर वाला, जल्दी करो जल्दी, बाहर में सब लड़का लोग खड़ा है। देखो यहाँ बी इक्वल कितना होगा बोलो, बी इक्वल टू होगा बोलो mu naught by 4 pi, mu naught by क्या लिखेगा 4 पाई, आई लिखेगा बोलो हाँ या ना, और बाई क्या होगा बोलो एक्स स्क्वायर, और साइन थीटा की जगह क्या लिखेगा आर बाई एक्स, तो यहाँ लिखेगा आर बाई एक्स, और बोलो यार आर बाई क्या होगा एक्स, और इंटीग्रेशन क्या होगा बोलो डीएल। इंटीग्रेशन डीएल के बारे में मैंने कितना बार बताया होगा बोलो हाँ या ना, डीएल का मतलब क्या है बोलो छोटा सा लेंथ, फिर से मैं लिख ही दे रहा हूं ना तो तुम लोग तकलीफ में आ जाएगा।
यहीं पे लिख देते हैं, है ना, कि साइन थीटा का वैल्यू कितना पुट करना था बोलो, आर बाय एक्स। अरे यही ना, चलो निकाले कैसे, यहाँ वाला ट्रायंगल से, दिख रहा है कि नहीं? देखो अब गौर से सुनना, डीएल का मतलब क्या होता है, इस वृत्ताकार तार का छोटा सा लेंथ, इंटीग्रेशन डीएल का मतलब होता है इस पूरे वृत्ताकार तार का पूरा लेंथ, बोलो हाँ ना, टोटल लेंथ, टोटल लेंथ कितना होगा बोलो, 2 पाई आर. दिख रहा है त्रिज्या कैपिटल आर है, तो क्या होगा 2 पाई आर. तो यहाँ रखो ना, तो बी इक्वल टू हो जाएगा बोलो म्यू नॉट बाई 4 पाई, दिख रहा है यहाँ आई और बाई क्या होगा आर होगा, बोलो हाँ या ना, और बट्टा में क्या होगा एक्स का पावर क्यू, अरे बोलो यार, और यहाँ पे क्या होगा 2 पाई आर कैपिटल, बोलो कोई दिक्कत है? कोई दिक्कत नहीं है। तो बी इक्वल टू हो जाएगा बोलो म्यू नॉट,
2 पाई 4 पाई काट
नहीं काटना होगा रहने दो ना, लिख दे, हाँ तो काट देते, रुक जाओ, यहां से कैंसिल कर दे, यही बोल रहा था, 2 ले आ जाएगा, ठीक है।
काट दीजिए।
तो देखो म्यू नॉट हो जाएगा, बोलो क्या होगा बोलो म्यू नॉट, यहाँ क्या होगा बोलो आई, और क्या हो जाएगा बोलो कैपिटल आर स्क्वायर, अरे होगा ना, म्यू नॉट I capital क्या होगा आर स्क्वायर, और बाई क्या हो जाएगा जल्दी बताओ, बाई होगा 2x का पावर क्या होगा क्यू, चाहे तो एक्स का वैल्यू भी निकाल के डाल दो, देखो ऊपर में हम निकाल के रखे थे, याद है, हाँ याद है ना एक्स का वैल्यू, बोलो एक्स का वैल्यू कितना आया under root small r square, बोलो स्मॉल are square plus क्या होगा कैपिटल आर स्क्वायर। तो यहां लिखेंगे, यहां लिखेंगे, यहां लिखेंगे रूट अंडर, बोलो हाँ या ना, आर स्क्वायर और प्लस कैपिटल आर स्क्वायर का क्या होगा बोलो होल स्क्वायर। यही ना बाबू, एक स्टेप और बढ़ा दे तो मजा आ जाए, क्या
होल क्यूब
होल क्यू, अच्छा यहाँ क्यू, हाँ ठीक बोल रहा, सॉरी क्यू होगा।
स्क्वायर की जगह क्यूब।
अब देखो यहाँ होगा क्या होगा म्यू नॉट आई बाई क्या होगा कैपिटल आर स्क्वायर, यहाँ क्या लिखेंगे 2, और यहाँ रूट का मतलब 1/2 होता है, तो इसके जगह हम लिख सकते हैं बोलो r square plus capital R square का पावर क्या हो जाएगा बोलो 3/2। ये क्या आया बोलो, ये आया है पूरे वृत्ताकार तार के कारण, किसके कारण, जोर से बोलो, पूरे वृत्ताकार तार के कारण इसके अक्षीय स्थिति पर चुंबकीय क्षेत्र का मान ये आया है। क्लियर है, किसके पर बोलो अक्षीय, और कुंडली के लिए निकालेंगे तो किसे मल्टीप्लाई कर देंगे एन से। चलो लिख लो जल्दी, यहां तक जल्दी उतारो, ये डेरिवेशन आता है, ध्यान रखना, बहुत इंपॉर्टेंट है, बीबीआई है,
कितने नंबर पे आता है?
5 नंबर में आ जाएगा। फेंट ऑन करो ना,
ओ भाई, अब लग रहा है कि 7 दिन से नहीं। कॉइल के लिए लिख देंगे
हाँ कॉइल के लिए लिख लो एक बार, नोट किया यहां तक लिखने के बाद।
नहीं होगा।
सनातन कहाँ गया? उधर वाला गेट तो खोल के जाएगा, ठीक है ना, बोलना नहीं, उन लोग पागल जैसा घुसेगा अभी। उतारा, इतना टाइम लगेगा। चलो नोट करो, NOT note, इसको फोड़ देंगे अब हम, इतना टाइम लगेगा लिखने में। हुआ, अब नोट करो, हुआ कि नहीं? <laughs> वो अभी भी लिख ही रहा है। जब पढ़ा तो ध्यान दूसरी जगह रहता ना।
ध्यान है बायोलॉजी का।
बायोलॉजी लिया है तुम,
नहीं, बायोलॉजी तो नहीं लिया, लेकिन कोशिश करता है।
बोल रहा है कोशिश करता है,
और ये थोड़ा
बहुत आगे जाएगा तुम सच में। चलो हमको भी लग रहा, चलो लिखा ना, लिखो, नोट करके लिख लो। लिखो वृत्ताकार कुंडली के कारण, लिखो वृत्ताकार कुंडली के कारण, लिखो लिखो वृत्ताकार कुंडली के कारण, वृत्ताकार कुंडली के कारण इसके अक्षीय स्थिति पर चुंबकीय तीव्रता, अक्षीय स्थिति पर चुंबकीय तीव्रता, ये चुंबकीय तीव्रता, ये चुंबकीय क्षेत्र है ना, क्या होगा जल्दी बताओ। तो बाबू भाई एक बात बता, एक तार से, बात तो सुनना, एक तार के कारण इसके अक्षीय स्थिति पर चुंबकीय क्षेत्र का मान कितना आया बोलो, mu naught I capital R square by कितना आया है 2, बोलो आर स्क्वायर और प्लस क्या होगा कैपिटल आर स्क्वायर का होल पावर क्या होगा 3 बाई, बोलो हाँ या ना। तो बोलो मान लो कि इसमें जो है लपेटों की संख्या कितना है एन, कितना है एन, कुंडली बन जाएगा। तो एन लपेट के कारण चुंबकीय क्षेत्र का मान कितना आ जाएगा जल्दी बताओ, म्यू नॉट एन आई और बाई क्या होगा आर स्क्वायर और बाई क्या होगा 2 और प्लस कैपिटल आर स्क्वायर का पावर 3/2। ये किसके कारण आया, पूरे वृत्ताकार कुंडली के कारण। किसके कारण बोलो, पूरे वृत्ताकार कुंडली। तो इसलिए डायरेक्ट लिख लो B equal to mu naught N I capital R square by क्या हो जाएगा बोलो 2 small r square plus capital R square का पावर 3/2।
बोलो आइए ना। जहां स्मॉल एन क्या है बोलो तो, कुंडली में लपेटों की संख्या। क्या है? कुंडली में लपेटों की संख्या। लिख लो नीचे, एक्सप्लेन कर दो, बेटर रहेगा। ध्यान रखना, ये न्यूमेरिकल बनेगा तो ध्यान रखना। यहाँ जहां स्मॉल एन क्या है, लपेटों की संख्या, लपेटों की संख्या, इसको बोलते हैं नंबर ऑफ टर्न्स। क्या बोलते हैं बोलो? नंबर ऑफ टर्न्स, याद रखना, of the coil, number of turns of the coil. ठीक है, चलो मिलते हैं हम नेक्स्ट class, आज के लिए इतना ही रखो, ठीक है, चलो।
अंजलि।